है तो सिनेमा सिमुलेटर के पिछले एपिसोड में तो हम अपना एक सिनेमा थियाटर वाला बिजनेस ओपन करते हैं और बिजनेस के लिए हम बाकी का सब कुछ काम करते जैसे कि साप सोपई बगरे करना सब कुछ हम ही कर रहे होते हैं अब ये सब कुछ तो चली रहा होता है लेकिन तभी एक रात ये हाथ हिलाता हुआ आद में कौन था इसका तो कुछ खुलासा नहीं हुआ लेकिन अब हम कहानी में थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो पिछले एपिसोड में दो कैंडिडेट्स आते हैं लेकिन दोनों के दोनों ना बोल देते हैं तो यहां पर मैं जैसे बाहर जाता हूँ रोटी अंकर जी बाहर खड़े होते हैं वो मुझसे पूछते कि तुम्हें कोई करमचारी मिला मैं बोलता हूं नहीं क्या करमचारी मिल गए मेरे को नौकरी नहीं करनी है अब वो क्यों करते हैं ऐसा मुझे तो नहीं मालूम शायद इस अंकल का कुछ हाथ वात होगा तो मैंने अपना रोज का दिन के तरह तरह अपना ये काम स्टार्ट किया लेकिन आज एक उमीद थी कि शायद कोई न कोई आएगा और मेर नहीं करता हूँ मैं यहां पर काम करो कि तो हम कर सकता हूं मैं बोलती हो हा ठीक है पहले रेडियो होके आजा ऊज़ू फिर काम कर लिए वहा फिर कहता है ठीक है मैं कल से आ जाओंगा रूजla काम पे तो मैं अबट गम सुत अ ओर घर जाılकर तो, äपने काम के लिए आगे जाए रहा होता हूँ तभी मुझे कुछ सुनाई पड़ता है खुसुर खुसुर मैं जाके देखता हूँ तो मेरा जो एंपलोई यहां पर आने वाला होता है वो किसी के साथ खड़ा था मैंने उनके बात सुनने की कोशिश की आयो रामा उधर काम नहीं करने का अगर तो उधर काम करेगा तो मैं तेरी हड्या तोड़ डालेगा समझ में आया पर मुझे वहां पर काम करने मुझे काम की जुरूत है अब तुम बहादूर बनने की कोशिश करता हैं? मुझसे होश्यारी करता उसको मठ डरा जो बोलने मुझे बोल अईयो रामा सिनेमा थेटर का मालिक आया उसे काम करने से क्यों रोक रहा है? पहले मुझ्छे तो मुकाबला करो जे तो फिर आजाओ देखते किस में कितना है दम तेरी डंडे शिप पिटाई कोलूगा आज तेरी एले अब बस यह मरने वाला है यह फटका और यह आखरी फटका आयो मैं तरुकर नहीं छोड़ेगा अब मेरा क्या होगा उसे आकेला छोड़ दो यह तो वही भीकारी था जिसको मैंने दो बार दो-दो हजार रुपए दिये थे यह क्या करेगा माफ करना मुझे बहुत डर लग रहा है मैं तुम्हारे यहां काम नहीं कर सकता क्या तुम ठीक तो हो हाँ मदद के लिए शुक्रिया तुमने जो मुझ पर उपकार किये थे यह उसकी कीमत है वैसे तुम्हें अभी संबाद के रहना चाहिए शायद कोई तुम्हें जान बूच के परिशान कर रहा है वो उन्डे वैसे बेवज़े तुम्हें कुछ नहीं करेंगे वैसे कैसा रहेगा कि मैं तुम्हारे यहां पर काम करूं क्या मैं कर सकता हूं क्यों नहीं वैसे मेरा नाम छौक है लेकिन तुम मुझे ठूक भी बुला सकते हो चलो अब मिलते हैं तो इसी तरह से हमारा पहला चप्टर इस गेम का कंप्लीट हो चुका है इसी बात पर सब्सक्राइब का बटन ठोक दू अब दूसरे दिन उसको टिकेट काउंटर पर ब एक लड़की दिखते हैं है यह मेरा बॉस को पैसा दे पाइली फूर्शत में निकाल प्लीज मेरा नाम है रॉडलेट और मैंने अगर अपने बॉस को पैसा नहीं दिया तो वो मुझे मार देगा पिछले तीन दिन से वो मेरे पास पैसा मांग रहा है और अगर मैंने उसको पैसा नहीं दिया तो मुझे पर बहुत गुस्सा हो जाएगा नानी दो सो रुपए के लिए इतना सब कुछ माफ करना तुम्हें डराने के लिए मैं जरा सी दूरी पर गया ही था ये मेरे को गिरी पड़ी मिल गई अब क्या हुआ इसको ये गिर कैसे गई अउच मैंने अपने बॉस का पॉपकॉन गिरा दिया अगर उसको पता चला तो वो मेरे को छोड़ेगा नहीं मेरे को मारा डालेगा क्या तुम मुझे चार स्वीट पॉपकॉन लाखे दी सकती हो तो मैंने जाके स्वीट पॉपकॉन इसको चार पकड़ा दिये कीले भाई धन्यावद शाहिद मुझे गैंग्स्टर नहीं बनना चाहिए था क्योंकि मेरा बॉस मुझे बहुट डाटता है लेकिन ये तो काम का हिस्सा है शाहिद ठीक है तो आप ही मैं चलती हो तो मैं वापिस अपने थियाटर पर आके अपना काम करने लग गया वह तो अपना टिकेट काउंटर संभाल के बैट है मैं अपने लोगों को पॉपकॉन बाट रहा हूँ यह मेरे लिए फ्री में तो काम नहीं कर रहा है यह हर दस मिनट के पाच एल पी बोल्डो यह फिर इसकी जो करन्सिया वो चार्ज करता है तो दूसरे दिन मैं आफिस में जाके एक सोडा मशीन और बाकी की चीज खरीदने का सुचता हूँ सोडा मशीन और मैंने फ्रेंच फ्रायर को खरीद लिया हॉग डॉग ग्रिल्स के लिए अपनी उतनी अभी आकात नहीं है आँ जारा देखे काम कैसे करता है लो यह बनके अपने फ्रेंच प्राइज और यह कैसे काम करता है अब करो अच्छा इसके अंदर तीन फ्लेवर के स्मूधी या फिर जो भी है वो कहलो है इसको फिल करते रहना पड़ता है क्या ने फिल्ल तो पॉपकॉन करने पॉपकॉन के मशीन भी नहीं है उसके अंदर पता नहीं इन्फानाइट कॉन्स भरे हुए चलो आओ थोड़ा इस डेकोरेशन का भी ले लेते हैं दे देवाइं मेरोको कहा गया अच्छा इन्वेंटरी के अंदर है क्रिस्मस वाला ट्री आओ ऐसे क्रिस्मस आ भी गया है शोरी आके चला गया वीडियो डानने के बाद तो चला ही जाएगा रेकॉर्डिंग के टाइम पे था शाय दूस करना स्टाट कर देता है तेरी ऐसी की तैसी तू क्या कर रहा है यह लो इसने पहले सी पहले सी उट उटा हुआ है और तोड रहे निकल अब यह सब कुछ तो चली रहा था एक दिन में अपने घर जा रहा था तभी भाई यह किसके साथ खड़िया यार जरा पास चेके इनकी बाते सुनते हैं मुझे माफ कर दो बोल पागल उपन के मुझे मत मारो मुझे माफ कर दो तु कोई काम ठीक से क्यों नहीं करती तुझे कोई भी काम दिया तु ठीक से करती ही नहीं है तु दिन प्रती दिन मेरा नुक्सान करके मेरा दिमाग खराब किये जारे मैं पागल हो जाओंगा तेरी साथ अब तु गई तुझे तो मैं जिन्दा नहीं छोड़ूंगा उसको छोड़ दे बात मेरे से कर करने तु इसके लिए मुच्छे लणना चाहता है आजा तो फिर हाँ वो अलग बात है इसका भी फाइटिंग स्टैल डिट्टो वह साई था पहले इसको मारा और खफटका यह दोखो यह भी वह साई मैं दवाई पीके ताकतोर बंद रहा है साला सबको दवाई मिल रहे मेरो क हो यह दवाई तो मिल नहीं रही है निकल यह ले फाइनल फटका अब तो तू क्या है कि मिचल यहां से थेंक्यू अब तो उसने मुझे काम से भी निकाल लिया अब मैं बेरूजगार हूँ मुझे अपनों करी कौन देगा मेरे साथ काम करना चाहोगी सच्ची थेंक्यू सो मच ठीक है आभी घर जाओ कल सुबह मिलते हैं तो यह भी अपने घर जा रही है चलो मैं भी अपने घर सोने जाता हूं उससे लड़ लड़ के ठक गया चलो आ गई होगी आए यह इसी क्यों खड़ी है क्या हुआ मैं तैयार हूं काम के लिए तेरी यूनिफॉर्म किदर है मेरे पास उतने पैसे नहीं है ठीक है मैं देता हूं अरे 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 मैडम जी कहां धक्या ले जा रहे हो यार यह ले हो के मैं थोड़ी देर बाद आती हो मच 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 लेटर तो यह भी यहां पर एज पॉपकॉर्ण बाटने वाली मतलब देने वाली अब है यह टिकेट बहुत बार-बार क्यों खराब होते जा रहा है इसकी भी डियूरा अबलेटी बढ़ाने पड़ेगी मेरों को हाँ वो देखो पॉपकॉर्ण दे रही है सबको तुपकॉर्ण दे मैं बाखी सबको यह जूस वगर देता हूँ इस अब कुछ पॉपकॉर्ण ही देगी ए फिर नई बाखी सब कुछ मुझे देना पड़ेगा वाँ कोई नी शेफ होता है तो शेफ काम कर देता जा आप रिक्रूट्मेंट सक्सेस्फुल रही हमने एक की बाजाए दू-दो एंप्लोईजी रिक्रूट कर ले इसी बात पर वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो दूसरे दिन में काम पर जाए रहा था तभी आपर मेरे को एक बुड़ी अम्मा मिल जाती है वो मुझसे कहती है कि बेटा मेरे पैर में बहुत दर्द हो रहा है मेरा पोता वहां बस्टेंड पर टिफिन की रहा देख रहा होगा क्या तुम यह टिफिन बॉक्स उस तक दूंगा बड़े बुड़ों के मदद तो करने ही पड़ती है तो मैं आके उसके पोते माइल्स को यह टिफिन दे देता हूं वह भी मुझे थेंक्यू बोल देता है और उसके बदले में मेरे को एक कोका कोला की बोतल भी देता है तेरों को अगर इजर धन्दा करना है तो पूछने की हिम्मत भी कैसे करे रहे है ठीक है माप कर दो यह लो पैसे आश बच गया आ रहे है उसको पैसा क्यों दिया यह गुंड़े बहुत ताकतोर मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं उन्से लड़ सुकू मेरे सारा पैसा लेके चले गए वो लोग अब मैं घर जा र जल्दी जल्दी मुझे पैसा दे रहे उसको डराना बंद कर तो उसके लिए मुझे क्यों लज रहा है रहे पहले मुझे लड़के तो देख रहे हाँ तेरा आरी रे निकालता हो अभी आजा आ रहे इसको मार मार के इसका भूत बना दिया मैंने मुझे बहुत धर दो रहे मैं अपनी ममा को बुलाओंगा तु संबाल के रहे हो मैं अपनी मा को बुलाओंगा अभी इसका सारा रारा रीरी निकाल दिया थेंक्यू मुझे इस गुंडे से बचाने के लिए अब मैं शाम को यहां से जा रहा होता हूँ तब ही देखता हां अभी भी इदर खड़ा है तेरा तो दोस्त गया अब कौन तेरे साइड से लड़ेगा मुन्ना तेरी दुकान तो अब गई तोड़ो रो इसकी दुकान अब इससे पहले कि वो लोग इसका भरता मना दे मुझे जाना पड़ेगा अभी अब इससे लड़ने तो चला गया लेकिन यह एक के बजाए एक के साथ दो फ्री तीन तीन आगे मेरे मुझे जैसे तैसे इनको मार दिया मैंने तू निकल तू भी निकल हाँ तो इन दोनों गुंड़ों को लिएक आया ता तू भी जा तूम्हारे मदद के लिए शुक्रिया लेकिन उन लोगों ने मेरा दुकान दोड़ डाली मेरे साथ काम करेगा हाँ क्यों नहीं लेकिन मुझे एक उनिफर्म चाहिए 2000 रुपए दे सकते हो हाँ ले भाई तू भी 2000 ले ले वो लड़की ने भी लिये ते तू भी ले थेंक्यू मैं कल से काम पर आ जाऊंगा तो अब उसकी मदद करके मैं अपने घर जाए रहा होता हूं लेकिन बीच में मुझे रोटी चाचा मिल जाते ही जो हमारा सेकंड चाप्टर की फर्स्ट हिस्सा है फर्स्ट हिस्सा है वहां पर हमें रोकते हैं का एक न्यू दोस्त जो यहां का मेर होता है वहाता है मेर इसको दिरेंट्री ड़ा लेट्ली ड़ा रहता है तुमाई तुँ यहां पर काम कर ओ यहां यह मेरा नाम कि कर देता है वहां पर तो मुझे डराने लगता है मेरे शब्दों के बाहर कोई नहीं जाता तो अभी मेरे पास इतना तो फिलहाल पावर नहीं है कि इससे लड़ सकूँ इसके पास हजार गुंड है मैं तीन गुंडों से लड़के मेरे हाफ एच्पी हो गई यह 100 गुंडों छोड़ेगा तो यह अब जब भी इसका अगला अपडिट आएगा खेलेंगे अगर वीडियो अभी तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करो अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और मैं मिलूंगा आपसे ऐसी किसी मज़ेदार धमकिदार वीडियो में तब तक के लि बज़ हो इसको